हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब? मैं पूनम स्वागत करती हूं आपका let's vlog with Poonam में। आज मैं शेयर कर रही हूं आप सबके साथ गुलाब जामुन की रेसिपी। ये ब्रेड से बनकर तैयार होंगे, खाने में बहुत ही टेस्टी और इतने ही रस भरे होंगे। तो चलिए बनाते हैं। अगर आपको मेरी रेसिपी थोड़ी सी भी पसंद आए तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा, लाइक शेयर एंड कमेंट करना ना भूलें। तो चलिए यहाँ पर मैं सबसे पहले चाशनी बनाऊंगी। इसके लिए मैंने डेढ़ कटोरी चीनी की ली है और डेढ़ कटोरी ही सेम कटोरी से मैं पानी लूँगी और इसकी दोनों की क्वांटिटी सेम होनी चाहिए। और इसको मैं उबलने के लिए गैस पे रख दूँगी। इसे 10 से 15 मिनट के लिए लो मीडियम फ्लेम पे रख देते हैं। और यहाँ पर मैंने दो इलायची जो है कूट करके इसमें डाल दूँगी फ्लेवर के लिए। ये आप स्किप भी कर सकते हैं अगर आप चाहे तो। जब तक हमारी चाशनी बनकर तैयार होती है हम आगे की तैयारी कर लेते हैं। यहाँ पर मैंने आठ वाइट ब्रेड लिए हैं और इनके चारों तरफ से ये कॉर्नर है जो ब्राउन कलर का, ये पूरे तरह से निकाल लेंगे। और ये खरोंच खरोंच के अच्छे से निकाल लेना है, कोई भी ब्राउन हिस्सा नहीं रहना चाहिए जिससे कि हमारी गुलाब जामुन है टाइट ना बने। और यहाँ पर मैंने इसके चारों तरफ से जो एजेस है निकाल लिए और ये सभी ब्रेड के कर लेने हैं इसी तरह से। और इसको मैं इस तरह से छोटे-छोटे पार्ट में तोड़ लूँगी और इसी तरह से हमें सारे ब्रेड कर लेने हैं। अगर आप चाहे तो इसे मिक्सी में भी ग्राइंड कर सकते हैं। और ये मैंने इस तरह हाथ से ही इसको तोड़ लिया है। इसके बाद मैं इसको एक बड़े बाउल में निकाल लूँगी। यहाँ पर जो ब्रेड है मैंने एक बाउल में निकाल ली है। तब तक जो हमारी चाशनी बन रही थी उसको चेक करते हैं। यहाँ पर जो चाशनी है हमारी, इसको देखते हैं। इसको कैसे चेक करना है, इसको देखना है फिंगर को जिस तरह टच करेंगे ये ऑयली सी चिकनी चिकनी महसूस होगी। ये एक तार या दो तार में नहीं बनेगी, इसे सिर्फ चिपचिपा ही महसूस हो इसी तरह से रखना है। और यहाँ पर हमारी जो चाशनी है बनकर तैयार हो गई है। यहाँ मैं गैस को बंद कर देती हूँ। यहाँ पर मैंने आधा गिलास जो है दूध का लिया है। ये क्रीम के साथ ही मैंने दूध लिया है और इसका पानी पूरी तरह से मैंने रिड्यूस कर दिया था गैस पे और ये रूम टेम्परेचर पे रख दिया था। और इस तरह से हम छः से सात चम्मच पहले मैं दूध की डालूँगी, उसके बाद ही मैं इसको इस तरह से मिक्स करेंगे। इसको सॉफ्ट हाथ से ही मिलाना है। अगर कमी लगे दूध की तो इसमें हम और ऐड करेंगे। यहाँ पर मैंने दो चम्मच और दूध की ऐड की है और ये हमारा डो है बन चुका है। अब इसको मैं पाँच मिनट के लिए ढककर रेस्ट करने के लिए रख दूँगी। पाँच मिनट के बाद जो है डो हमारा सॉफ्ट हो गया है। इसमें मैं एक चम्मच देसी घी की ऐड करूँगी और इसको मैं एक मिनट के लिए और इस तरह से आटे की तरह सॉफ्ट बना लूँगी। और यहाँ पर हमें आटे को चेक किस तरह करना है, गोली बना के, कि इसमें कोई क्रैक नहीं रहना चाहिए, वरना तो ये जो गोली है हमारी गुलाब जामुन की तेल में जाते ही फटेगी।
अब गुलाब जामुन में फ्लेवर ऐड करने के लिए यहाँ पर मैंने किशमिश ली है और इसको मैं इस गोले के अंदर देते हुए इस तरह से गोल बना लूँगी। यहाँ पर हमें गोलियाँ नींबू के आकार की ही रखनी है और ये सारी गोलियाँ इसी तरह से बना लेनी है। यहाँ पर देखिए ये आठ ब्रेड के अंदर हमारी कितने सारे गुलाब जामुन बने हैं और अब हम इनको तलने के लिए चलते हैं। यहाँ पर मैंने तेल को गरम कर दिया है। तेल को किस तरह चेक करना है, एक छोटी सी गोली लूँगी मैं, इसमें डाल करके देख लूँगी। जैसे इसमें डालेंगे ये फटाक देसी ऊपर आ जाती है और इसी तरह से तेल रखना है। यहाँ पर हम अब हम ये गोलियाँ जो बनाई हैं धीरे धीरे करके इस तरह से ऐड कर देंगे और इसको हमें अभी नहीं चलाना है, थोड़ी देर के बाद जैसे ही ये झाग कम होंगे थोड़े उसके बाद ही इसमें हम जो चम्मच है या छोटी चम्मच ले लो या थोड़ा सा बड़ा जो सर्विंग स्पून होती है उससे इस तरह से घुमाते हुए ही चलाना है। इसको बीच में से टच नहीं करना है, ये घूमते हुए रहेंगी और ये एक जैसा कलर ही आएगा। यहाँ पर देखिए हमारे जो गुलाब जामुन हैं इनका साइज़ भी कितना बड़ा हो गया है ये फुल करके। और यहाँ पर हम चाशनी किस तरह चेक करेंगे, यहाँ फिंगर डालेंगे। देखिए मैं कितनी देर के लिए इस फिंगर को अपनी चाशनी के अंदर रख पा रही हूँ, बस इतनी ही गर्म हमें चाशनी रखनी है। और यहाँ पर तुरंत हमारे जैसे ही हमने जो गुलाब जामुन उतारी हैं इसको हम चाशनी के अंदर रख डाल देंगे और ये हमें इसके अंदर 20 मिनट के लिए ढक करके छोड़ देंगे। ये जो रस है इनके अंदर पूरी तरह से अंदर तक चला जाएगा। और ये देखिए खाने में लग रही ना कितनी अच्छी। भी इन्हें ज़रूर बना कर देखिए और बताइए कि आपको ये कैसी लगी। अगर आपको मेरी रेसिपी थोड़ी सी भी पसंद आई तो लाइक शेयर एंड कमेंट कर दीजिएगा और बताइएगा कि आपको मेरी ये रेसिपी कैसी लगी। Thank you, bye and take care.